आदाब। thestraightline में आप सभी लोगों का स्वागत। दो लाख से ज़्यादा केसेस जम्मू कश्मीर में हाई कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और सबॉर्डिनेट courts में पेंडिंग हैं। दो लाख बाईस हज़ार केसेस। इन दो लाख बाईस हज़ार केसेस में से आ, इनका नंबर एक्चुअल नंबर होता दो लाख इक्यावन हज़ार के करीब करीब, लेकिन two lakh fifty one thousand pending cases होते, fifty three thousand pending cases होते, लेकिन इकतीस हज़ार बत्तीस हज़ार के करीब करीब केसेस जो हैं वो कैट में ट्रांसफ़र हो चुके हैं, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, जिसका परमानेंट बेंच या सर्किट बेंच जम्मू में, जम्मू कश्मीर में कहाँ बैठेगा, कितने बेंचेस होंगे, अभी तक उसमें कोई क्लैरिटी नहीं आई है। एक ट्वीट आया था जिस ट्वीट में मिस इन्फॉर्मेशन को, को लेकर ये कहा गया था कि लोगों को मिस इन्फॉर्म ना करें, लेकिन उस ट्वीट के बाद से लेकर अभी तक आ, कोई आ, कुछ नहीं कोई किसी को नहीं मालूम कि कहाँ पर है वो कैट। दो बिल्डिंग्स मुख्तस ज़रूर कर ली गई हैं, आइडेंटिफाई कर ली गई हैं, जम्मू में स्टेट अकाउंटेबिलिटी कमीशन की बिल्डिंग और इसी तरीके से कश्मीर में भी शायद स्टेट अकाउंटेबिलिटी कमीशन की ही बिल्डिंग है जिन बिल्डिंगों में कैट के बेंचेस बैठेंगे। मगर क्या ये सर्किट बेंच है या ये परमानेंट बेंच है, वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन अभी तक की स्थिति ये है कि कोई क्लैरिटी नहीं है। वो ट्वीट आया, मिस इन्फॉर्म मत करिए, और उसके बाद से लेकर अभी तक कोई भी नई डेवलपमेंट सामने नहीं आई है। आ, बीच में कुछ लोग हैं जिन्होंने ये कहा कि कोविड का टाइम है और कोविड के टाइम में जो है थोड़ा वक्त लग रहा है। उनतीस तारीख को जिस दिन ये ऑर्डर आया था, उनतीस अप्रैल को, उस दिन भी लोग कोविड से ही लड़ाई लड़ रहे थे, आज भी लड़ रहे हैं और शायद ये लड़ाई जून जुलाई तक चली जाए। और कोविड के ही बीच में डोमिसाइल आया, कोविड के ही बीच में डोमिसाइल रिट्रैक्ट हुआ, कोविड के बीच में ही कैट का बेंच यहाँ से चाहे सर्विस मैटर्स सारे कैट को ट्रांसफर कर दिए गए। और अब कोविड में अगर इतना सब कुछ हो रहा है तो कोविड में ही अब कैट के बेंचेस की अनाउंसमेंट भी होना लाजमी है। मैंने जैसे आपको बताया कि हाई कोर्ट में लगभग जम्मू कश्मीर की हाई कोर्ट में पचहत्तर हज़ार seventy five thousand six hundred four cases pending थे। पचहत्तर हज़ार छः सौ चार केसेस में से इकतीस बत्तीस हज़ार के करीब करीब सर्विस मैटर्स हैं जो ट्रांसफ़र हो चुके हैं कैट को। उसके बावजूद लगभग चवालीस हज़ार फोर्टी फोर थाउजेंड के करीब करीब आ, मामले हैं जो हाई कोर्ट में पेंडिंग हैं, जिन्हें हाई कोर्ट के बारह जजेस सुन रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट और सबॉर्डिनेट courts का जहां तक ताल्लुक है तो एक लाख अठहत्तर हज़ार चौरासी केसेस पेंडिंग है। One lakh seventy eight thousand eighty four cases जो हैं वो जम्मू कश्मीर की डिस्ट्रिक्ट और सबॉर्डिनेट courts में पेंडिंग है। पेंडेंसी अगर मैं बात करूं कितनी थी तो 2016 में एक लाख इक्कीस हज़ार केसेस थे, जो 17 में एक लाख उनसठ हज़ार हो गए, 18 में one lakh sixty nine thousand और उसके बाद 2019-20 एक लाख अठहत्तर हज़ार के करीब करीब केसेस हैं। यानी पेंडेंसी जो डिस्ट्रिक्ट और सबॉर्डिनेट courts courts में है वो बढ़ रही है। हर साल, हर नए साल में पेंडेंसी लगभग, देखिए अगर मैं 2017 और 2018 के बीच में देखूँ तो लगभग अड़तीस हज़ार केसेस जो हैं वो बढ़े हैं, फिर दस हज़ार बढ़े हैं और उसके बाद फिर नौ हज़ार केसेस बढ़े हैं। तो यानी डिस्ट्रिक्ट और हाई कोर्ट्स, सबॉर्डिनेट कोर्ट्स में पेंडेंसी कम हुई है over a period of time, यानी केसेस बढ़ने की तादाद कम ज़रूर हुई है, लेकिन इस वक्त भी नंबर स्टैगरिंग नंबर है one lakh seventy eight thousand eighty four cases अभी भी हाई कोर्ट में पेंड, माफ़ कीजिएगा, डिस्ट्रिक्ट और सबॉर्डिनेट कोर्ट्स में पेंडिंग है। हाई कोर्ट में जैसे मैंने आपको बताया पचहत्तर हज़ार छः सौ चार केसेस हैं। इसमें आपको मालूम है कि श्रीनगर का बेंच है और उसके बाद जम्मू में हाई कोर्ट जो है आपका समर में, यानी जब गर्मियाँ होती हैं तो आपका हाई कोर्ट जो है वो श्रीनगर में रहता है और विंटर्स में हाई कोर्ट जो है वो जिसमें चीफ जस्टिस साहिबा का का बेंच है वो मूव करता है और जम्मू आता है इस वक्त। अच्छा, उसके बाद जम्मू कश्मीर में हाई कोर्ट के अंदर बतालीस हज़ार आठ सौ तीस मामले ऐसे हैं जो पाँच साल से कम पुराने हैं, यानी नए मामले हैं। पाँच साल से ज़्यादा और दस साल से कम मामले जो हैं वो चौबीस हज़ार तीन सौ बानवे हैं और दस साल से ज़्यादा वक्फा जिन केसेस को हाई कोर्ट में हुआ उनकी तादाद आठ हज़ार तीन सौ बयासी है, यानी forty two thousand eight hundred thirty cases आपके पाँच साल से कम समय हुआ है उनको हाई कोर्ट में। पाँच साल से ज़्यादा और दस साल से कम चौबीस हज़ार तीन सौ बानवे मामले, twenty four thousand three hundred ninety two cases जो हैं वो हाई कोर्ट में वो हैं जिन्हें पाँच साल से ज़्यादा और दस साल से कम का समय हुआ है। आ, उसके अलावा ये तो मामले मैंने आपको बता दिए कि ये इस वक्त पोजीशन है। अब जहाँ तक जुडिशियल ऑफिसर्स का ताल्लुक है डिस्ट्रिक्ट और सबॉर्डिनेट कोर्ट्स में, ऑल ओवर द इंडिया की, पूरे भारत की पोजीशन ये है, इकतीस बारह दो हज़ार तेरह को उन्नीस हज़ार पाँच सौ अठारह सेंक्शन स्ट्रेंथ थी, जिसको बढ़ाकर चौबीस हज़ार अठारह कर दिया गया। आ, उसमें से पंद्रह हज़ार एक सौ पंद्रह जजेस इन प्लेस हैं और वो डिस्ट्रिक्ट और सबॉर्डिनेट कोर्ट्स में काम कर रहे हैं, जबकि चार हज़ार चार सौ तीन वैकेंसीज हैं। इसी तरीके से चौबीस हज़ार अठारह केसेस जो नई सेंक्शन स्ट्रेंथ है उसमें से भी उन्नीस हज़ार एक सौ साठ जजेस जो हैं वो इन प्लेस हैं और लगभग इस समय चार हज़ार आठ सौ अट्ठावन यानी लगभग पाँच हज़ार जजेस की वैकेंसीज हैं डिस्ट्रिक्ट और सबॉर्डिनेट कोर्ट्स में। शायद एक वजह है, इसी वजह से मामलों का निपटारा जो है ना हाई कोर्ट में जल्दी होता है ना ही डिस्ट्रिक्ट और सबॉर्डिनेट कोर्ट्स में होता है। अब अगर थोड़ा नेशनल लेवल पे चले जाएं तो सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग केसेस की तादाद है साठ हज़ार छः सौ तीन, जिसमें से उनंजा हज़ार अट्ठासी सिविल केसेस हैं और क्रिमिनल मामले जो हैं ग्यारह हज़ार पाँच सौ पंद्रह हैं। नेशनल जुडिशियल डाटा ग्रिड का जो डाटा है वो हमें ये बताता है कि हाई कोर्ट में, हाई कोर्ट्स जो पूरे भारत भर में हैं उनमें उन्नीस पॉइंट तेईस लाख सिविल केसेस पेंडिंग हैं, तेरह पॉइंट चौबीस लाख क्रिमिनल केसेस पेंडिंग हैं, तेरह पॉइंट सड़सठ लाख रिट पिटिशंस पेंडिंग हैं। लगभग पेंडेंसी, टोटल पेंडेंसी जो है वो छियालीस पॉइंट पंद्रह लाख के करीब करीब केसेस जो हैं वो पूरे देश भर में हाई कोर्टों में पेंडिंग हैं। अब इनमें से सत्ताईस पॉइंट छियासी लाख केसेस ऐसे हैं जिन्हें पांच साल से कम का समय हुआ है, नौ पॉइंट पच्चीस लाख केसेस ऐसे हैं जिन्हें दस साल से कम का समय हुआ है लेकिन पांच साल से ज्यादा, और दस साल से पुराने केसेस की तादाद भी लगभग आठ पॉइंट सत्तावन सत्तानवे लाख, eight point ninety seven lakh के करीब करीब है। यानी लाखों मामले पेंडिंग हैं हाई कोर्ट हाई कोर्ट में और ये पेंडिंग है सालों से। आ, अब इन मामलों के निपटारे के लिए कुछ कोशिशें सरकार ने की। हालांकि सरकार साफ तौर पर यह कहती है कि हमारा काम नहीं है, ये जस्टिस डिलीवरी का काम जज साहिबान का है, कोर्ट्स का है, और कोर्ट कोर्ट्स को खुद ये देखना चाहिए कि किस तरीके से जस्टिस डिलीवरी जो है उसको इफेक्टिव भी बनाया जा सकता है और उसे स्पीड अप भी किया जा सकता है। जम्मू कश्मीर से भी तीन जजेस की सिफारिशें जो है कोलेजियम ने तीन तीन जो सीनियर एडवोकेट्स हैं उनकी सिफारिश की हुई है कि इन तीन को जो है जज बनाया जाए। कोलेजियम ने रिकमेंड करके लॉ मिनिस्ट्री को फाइल्स भेजी हैं, लेकिन कुछ ऑब्जेक्शन हैं जिनके चलते अभी तक वो तीन जजेस नहीं बने हैं। अगर वो तीन जजेस बन जाते हैं तो जम्मू कश्मीर में जजेस की स्ट्रेंथ जो है हाई कोर्ट में वो पंद्रह के करीब करीब हो जाएगी और फिर दो वैकेंसीज रहेंगी। आ, ये स्थिति है, यानी जजेस की जो अपॉइंटमेंट है उसमें भी समय लगता है और उसी समय लगने की वजह से पेंडेंसी बढ़ती रहती है। जाहिर सी बात है मामले नए बन रहे हैं और नए मामलों को लोगों को इंसाफ लेने के लिए फ़ौरन कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाना पड़ता है, कभी हाई कोर्ट, कभी डिस्ट्रिक्ट और सबॉर्डिनेट कोर्ट। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हो, सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हो, हाई कोर्ट हो, सभी जगह पर जुडिशियल ऑफिसर्स की कमी है। जुडिशियल ऑफिसर्स की इस कमी को पूरा करने की पूरी कोशिश सरकारों ने की है, लेकिन जहां तक जम्मू कश्मीर का ताल्लुक है आप देख सकते हैं पाँच अगस्त 2019 के बाद से लेकर अभी तक कोई रिक्रूटमेंट नहीं हुआ है। पब्लिक सर्विस कमीशन को फंक्शनल करना मुश्किल हुआ है और एसएसआरबी को अभी अभी फंक्शनल किया गया है। एसएसआरबी ने एक दो लिस्टें निकाली हैं, लेकिन एसएसआरबी का भी मामला ये है कि पुराने कुछ मामले पेंडिंग हैं, उसके चलते जब लिस्ट निकलती है उस लिस्ट में जो लोग सिलेक्ट नहीं होते या जिनको लगता है उनके साथ ज़्यादती हुई है वो लोग कोर्ट चले जाते हैं। जब वो कोर्ट चले जाते हैं तो कोर्ट में मामला फिर फंस जाता है। और ये इल्ज़ाम भी लगता रहा है कि जो सरकार सरकार जो है खासकर लॉ डिपार्टमेंट वो ढिलाई बरतता है, वो इस चीज़ को इंश्योर नहीं करता कि जिस जब भी तारीख हो, तारीख पर जो सरकार के सरकारी वकील है वो कोर्ट के सामने पेश हो, दलील कोई सख्त सी दे। अगर सरकारी वकील पेश होता है तो दूसरी तरफ का वकील पेश नहीं होता, तो इस वजह से ये मामले लटकते रहते हैं। कोर्टों ने बड़ी बार नोटिस लिया, जजेस ने बड़ी बार रेप्रिमांड भी गवर्नमेंट को किया, लेकिन उसके बावजूद अभी भी मामला जो है वह अभी भी मामला वैसे का वैसा ही है, कोई बड़ा बदलाव इसमें नहीं आया। आपने देखा होगा पब्लिक सर्विस कमीशन को पिछले दिनों फंक्शनल किया गया।
एक दिन तो दूर की बात है, चार घंटे से ज़्यादा पब्लिक सर्विस कमीशन फंक्शनल नहीं रह पाया। क्यों? क्योंकि बी आर शर्मा जो ऑलरेडी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के चेयरमैन हैं, इंपॉर्टेंट पोजीशन पर है, केंद्र सरकार के इतने इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन में वो चेयरमैन की, की का पदभार संभाले हुए हैं, उन्हें Jammu Kashmir public service commission का चेयरमैन बनाया जाता है और इस चीज़ को नोट इस चीज़ का नोटिस ही नहीं लिया जाता कि वो तो ऑलरेडी एक इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन के चेयरमैन हैं। क्या बी आर शर्मा के अलावा कोई ब्यूरोक्रेट जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट के पास नहीं है जिसे पब्लिक सर्विस कमीशन का चेयरमैन बनाया जाए? और क्या सरकार को नहीं लगता कि कोविड की लड़ाई में इंपॉर्टेंट ऑर्डर्स, कोविड की लड़ाई में इंपॉर्टेंट नोटिस, कोविड की लड़ाई में इंपॉर्टेंट संवैधानिक फैसले अगर किए जा सकते हैं तो वो फैसले जिन फैसलों का सीधा सीधा जिन फैसलों का असर जम्मू कश्मीर के नौजवानों पर पड़ेगा, उन फैसलों को लेने में आखिरकार इतनी देर क्यों की जा रही है? पब्लिक सर्विस कमीशन को अभी तक फंक्शनल बनाया जाना चाहिए था। अब मान लीजिए नहीं बनाया जाता तो कल पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन लेकर कोई समाज सेवक जो है हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएगा और हाई कोर्ट से गुजारिश करेगा कि जनाब आप गवर्नमेंट को डायरेक्शन दीजिए ताकि पीएससी को फंक्शनल बनाया जाए, क्योंकि सिर्फ बच्चों के इम्तिहानात का मामला नहीं है, बहुत सारे एग्जाम्स हैं जो पब्लिक सर्विस कमीशन ने ले लिए हैं, उनके रिजल्ट डिक्लेयर किए करना बाकी हैं। वो रिजल्ट सिर्फ इसलिए डिक्लेयर नहीं किए जा रहे क्योंकि पब्लिक सर्विस कमीशन के ना तो मेंबरान हैं और ना ही पब्लिक सर्विस कमीशन का चेयरमैन है। रिजल्ट जब तैयार होता है, तैयार होने के बाद बाज़ाब्ता तमाम मेंबर्स के सामने, चेयरमैन के सामने रिजल्ट को खोला जाता है, उसके बाद वो पब्लिक होता है। चूंकि कमीशन है ही नहीं, कमीशन की गैर मौजूदगी में उन रिजल्ट्स को निकाला ही नहीं जा सकता, और अगर नहीं निकाला जाएगा तो उसका साफ तौर पर यह मतलब है कि आईएएस प्रोबेशनर्स हो, केएस ऑफिसर्स हो, अकाउंट सर्विस से ताल्लुक़ रखने वाले ऑफिसरान हो, उन लोगों ने एग्जाम्स दिए हैं, उन एग्जाम्स का फ़ायदा उनके एपीआर्स में होता है, उन एग्जाम्स का बेनिफिट उनको एपीआर्स में मिलता है। तो जब तक ये इम्तिहानात होंगे नहीं, उनके एपीआर्स के ऊपर जाहिर सी बात है इन इम्तिहानात के ना होने से ठीक असर नहीं पड़ेगा। हालांकि ये भी सुनने में आया कि बहुत सारे प्रोबेशन आईएएस प्रोबेशनर्स ऐसे भी हैं जो कोशिश करते हैं कि इस एग्जाम को स्किप किया जाए, मगर चूंकि अब केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर हो चुका है, वो बात नहीं रही जो जम्मू कश्मीर में केंद्र शासित प्रदेश बनने से पहले थी। अब वो सब कुछ होगा जम्मू कश्मीर में जो बाकी सभी प्रदेशों में होता है। जैसे बाकी प्रदेशों में आईएएस प्रोबेशनर्स एग्जाम देते हैं, उनको यहां भी देना पड़ेगा। तो मैं आपसे ये कह रहा था कि मामला कोर्ट बात हो रही थी कोर्ट के हाई कोर्ट में और डिस्ट्रिक्ट और सबॉर्डिनेट कोर्ट्स में कितने केसेस पेंडिंग हैं। तो उसके अलावा अब केंद्र सरकार ने क्या किया? केंद्र सरकार ने बहुत सारे कदम उठाए, जिन कदमों को उठाने के बाद उनकी कोशिश पूरी ये थी कि एक तो इस जस्टिस डिलीवरी में आ, आसानी हो, दूसरा जस्टिस जो है लोगों को इंसाफ जल्द मिले, लोगों को इंतज़ार न करना पड़े। जैसा कि आपने देखा होगा कैट में जो सरकारी मुलाजमों के मामलात गए हैं, ऑलरेडी कैट के पास टोटल जो पेंडेंसी है वो पचास हज़ार के करीब करीब है, जबकि जम्मू कश्मीर से सिर्फ़ इकतीस हज़ार केसेस जो है वो कैट चंडीगढ़ के पास गए हैं। तो अगर मामले बहुत कम हैं तो इसका साफ़ तौर पर ये मतलब है कि कैट में जो ये जस्टिस डिलीवरी का सिस्टम है, वो फास्ट है। मान लीजिए कैट में अगर कोई मामला आपका नहीं सुलझता तो आप कैट की जजमेंट को हाई कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं। अगर हाई कोर्ट से आपका मन नहीं भरता तो आप सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। लेकिन एक अल्टरनेट एक अल्टरनेटिव आपके पास अब है। तो इसी तरीके से national ministry of law and parliamentary affairs उन्होंने भी कुछ कोशिशें की कि किस तरीके से हम स्ट्रीमलाइन कर सकते हैं और कैसे हम जजेस की मदद कर सकते हैं, जुडिशरी की मदद कर सकते हैं इन केसेस के निपटारे में और इन केसेस को जल्दी से जल्दी इनमें जस्टिस डिलीवरी में कैसे मदद कर सकते हैं। सबसे पहले एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करने के लिए जुडिशियल ऑफिसर्स के इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करने के लिए डिस्ट्रिक्ट courts में, सबॉर्डिनेट courts में फंडिंग की गई है। लगभग कोई सात हज़ार चार सौ तिरपन पॉइंट दस करोड़ के करीब करीब पैसा उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे से centrally sponsored scheme for development of infrastructure in the in high courts, district courts and subordinate courts, उसके तहत जो है सात हज़ार चार सौ तिरपन पॉइंट दस करोड़ रुपया अभी तक खर्च किया गया है। इसमें से चार हज़ार आठ पॉइंट अस्सी करोड़ रुपया स्टेट स्टेट गवर्नमेंट्स को और यूनियन टेरिटरी की गवर्नमेंट्स को दे दिया गया है अप्रैल 2014 से कि आप अपने यहाँ जितना ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर, जितना टैक्स हैवी आप अपनी हाई कोर्ट को बना सकते हैं बनाइए और ये इंश्योर कीजिए कि ये जो मामले हैं इन मामलों का निपटारा जल्द से जल्द हो और पेंडेंसी जो है वो हाई कोर्ट में भी और डिस्ट्रिक्ट और सबॉर्डिनेट courts में भी आहिस्ता आहिस्ता कम होनी शुरू हो जाए। उसके बाद कोर्ट हॉल्स, पहले पंद्रह हज़ार आठ सौ अठारह कोर्ट हॉल्स इन एग्जिस्टेंस थे तीस जून 2014 को और पिछले छः सालों में ये तादाद बढ़कर उन्नीस हज़ार छः सौ चौरानवे हुई है, यानी लगभग चार हज़ार कोर्ट हॉल्स नए बने हैं। रेजिडेंशियल यूनिट्स जजेस के लिए दस हज़ार दो सौ ग्यारह रेजिडेंशियल यूनिट्स तीस छः दो हज़ार चौदह को थे और उनतीस फरवरी 2020 को ये रेजिडेंशियल यूनिट्स की तादाद हो चुकी है सत्रह हज़ार चार सौ बत्तीस, यानी लगभग सात हज़ार चार सौ बत्तीस के करीब करीब नए रेजिडेंशियल यूनिट्स पिछले छः साल में बनाए गए हैं। 2008 2814 कोर्ट हॉल और 1843 रेजिडेंशियल यूनिट्स जो हैं वो अंडर कंस्ट्रक्शन हैं, यानी नए 2814 कोर्ट हॉल बन रहे हैं। उसके अलावा दूसरा बड़ा कदम जो लॉ मिनिस्ट्री ने उठाया वो इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी IT का इस्तेमाल। कंप्यूटराइज डिस्ट्रिक्ट और सबॉर्डिनेट courts की तादाद तेरह हज़ार छः सौ बहत्तर से आज के दिन जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ सोलह हज़ार आठ सौ पैंतालीस हो चुकी है।
केस इंफॉर्मेशन सेंटर, यानी आप अगर सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट के ऊपर जाएँ तो आपको तमाम जजमेंट्स वहाँ पर मिलेंगी, मेजॉरिटी ऑफ the judgments आपको वहाँ से मिलेंगी। आपको जानकर ये हैरानी होगी कि वॉल्यूमिनस 13.13 करोड़ के करीब करीब पेंडिंग और डिस्पोज्ड ऑफ केसेस की डिटेल आपको जो है वो बाज़ाब्ता सुप्रीम कोर्ट की और डिफरेंट डिफरेंट हाई कोर्ट्स की वेबसाइट से मिलेगी। इसमें से 11.46 करोड़ ऑर्डर्स और जजमेंट्स जो हैं इस वक्त एन एन जे डी जी, जो ऑलरेडी मैं आपको पहले बता चुका हूं कि कोशिश है पूरी की पूरी केंद्र सरकार की कि केसेस का निपटारा जल्दी हो और सारी इंफॉर्मेशन ऑनलाइन अवेलेबल हो। तो ये सारी information national judicial data grid ने लगभग, या जैसे मैंने आपको बताया कि लगभग 11.46 करोड़ ऑर्डर्स और जजमेंट्स जो हैं नेशनल जुडिशियल डाटा ग्रिड के पास हैं। यानी आप जब सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट के ऊपर जाते हैं तो आपको वहां पर बहुत पुराने केसेस की जजमेंट्स भी मिलती हैं। हाई कोर्ट में भी यही स्थिति है कि आपको अब जजमेंट्स जो है ऑनलाइन अवेलेबल हो जाती हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की फैसिलिटी 3240 कोर्ट कॉम्प्लेक्सेस में है और बारह जेलों में भी अब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की फैसिलिटी अवेलेबल है। उसके अलावा high court, supreme court, district और सबॉर्डिनेट कोर्ट्स में वैकेंसीज को फिलअप करने का काम भी जो है वो जोरों शोरों से चल रहा है। 35 जजेस पिछले छह साल में सुप्रीम कोर्ट में अपॉइंट किए गए, 522 नए जज हाई कोर्ट में अपॉइंट किए गए, 443 एडिशनल जजेस को परमानेंट जज बनाया गया हाई कोर्ट का। तो ये काम पिछले छह साल में हुआ है। सेंक्शन स्ट्रेंथ जो है उसे 906 से बढ़ाकर एक कर दिया गया है। जहां तक जुडिशियल ऑफिसर्स का ताल्लुक है, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि चौबीस हज़ार अठारह जुडिशियल ऑफिसर्स की सेंक्शन स्ट्रेंथ है, उसमें से उन्नीस हज़ार एक सौ साठ लोग जो हैं ऑलरेडी अवेलेबल हैं, जिसमें से चार हज़ार आठ सौ अट्ठावन वैकेंसीज इस वक्त भी अवेलेबल हैं। लेकिन चूंकि डिस्ट्रिक्ट और सबॉर्डिनेट कोर्ट्स में जो वैकेंसीज हैं इसको फिलअप करने का काम स्टेट गवर्नमेंट का है, जम्मू कश्मीर के मामले में यूनियन टेरिटरी की गवर्नमेंट का है, तो चूंकि ये काम सारा स्टेट गवर्नमेंट्स को, यूनियन गवर्नमेंट्स को करना है, माफ़ कीजिएगा यूनियन टेरिटरी की गवर्नमेंटों को करना है, तो इसके लिए केंद्र सरकार, इसके लिए इसमें केंद्र सरकार का कोई भी इंपॉर्टेंट रोल नहीं है। उसके अलावा एक और बड़ा कदम उठाया गया कि चीफ जस्टिस कॉन्फ्रेंस उन्नीस सौ अप्रैल 2015 में एक चीफ जस्टिस की कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें यह फैसला लिया गया, एक रेजोल्यूशन पास किया गया कि एरियर कमिटीज जो हैं वो हाई कोर्ट में, हाई कोर्ट में बनाई जाएंगी, जो पेंडिंग केसेस को क्लियर करेंगी, जो पाँच साल से पुराने केसेस हैं उन केसेस को सुनेगी भी और जल्द से जल्द उनको क्लियर करेगी।
डिस्ट्रिक्ट जजेस को भी ये इख्तियार दिया गया कि आप भी एरियर कमिटीज़ बना सकते हैं। तो एरियर कमिटीज़ सुप्रीम कोर्ट में भी हैं। तो एरियर कमिटीज़ का भी काम यही है कि कोशिश किया जाए कि जल्द से जल्द जो है मामलों का निपटारा हो, ताकि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में वही मामले सुने जाएँ जो बहुत अहमियत के हामिल हैं। उसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट कोशिश की गई अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, यानी मामला अगर है, मामले का दूसरा कोई तरीका निकालना जिससे उसका निपटारा हो सके। जैसे सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल में तमाम सर्विस मैटर्स का चला जाना, इसका साफ मतलब ये है कि सर्विस मैटर्स लगभग कोई बत्तीस हज़ार के करीब करीब सर्विस मैटर्स अगर जम्मू कश्मीर से कैट में चले गए तो इसका मतलब ये बोझ जो है हाई कोर्ट के कांधों से उतरा है और इस बोझ के उतरने के बाद अब जितनी जल्दी बेंचेस जम्मू और कश्मीर में फंक्शनल हो जाएंगे, उसका बेनिफिट जो है वो सर्विस मैटर के साथ जुड़े हुए वकील वकीलों को भी होगा और जिन मुलाजमीन के ये मामलात हैं उनको भी इसका फ़ायदा होगा। एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये कि सर्विस मैटर्स के अलावा और कुछ भी कैट को नहीं सुनना। हाई कोर्ट के पास सिविल मैटर्स भी हैं, क्रिमिनल मैटर्स भी हैं, रिट पिटिशंस भी हैं, पीआईएल्स भी हैं। तो इसका मतलब हाई कोर्ट के जजेस का शेड्यूल बहुत बिजी रहता है और कई मामलों में सिर्फ डेट मिलती है, सुनने का मौका भी जो है जजेस को केस को नहीं मिलता। वजह ये बहुत सारे केसेस हैं, जैसे मैंने आपको बोला सिविल मैटर्स हैं, रिट पिटिशन है, उसके अलावा और भी कई मामलात हैं। जाहिर सी बात है जो जुडिशरी से या कानून से जुड़ा हुआ आदमी होगा वो ज़्यादा आपको बता पाएगा, मगर जो डिटेल्स हमारे पास आई हैं वो वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। रेवेन्यू कोर्ट्स, ये भी एक अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन का, अच्छा रेवेन्यू कोर्ट्स का मामला असल में क्या था, हालांकि ये तो कोई डिस्प्यूट रेजोल्यूशन है नहीं, मगर आपने देखा होगा जम्मू कश्मीर में रजिस्ट्री का काम पहले कोर्ट में होता था और जुडिशियल ऑफिसर को ये काम करना पड़ता था, लेकिन अब ये काम जो है रेवेन्यू ऑफिसर्स के हाथ में दे दिया गया है। तो ये बोझ जो है डिस्ट्रिक्ट और सबॉर्डिनेट कोर्ट से ये बोझ अब सीधा रेवेन्यू ऑफिसर्स के पास चला गया है। तो डिस्ट्रिक्ट और सबॉर्डिनेट कोर्ट्स को बाकी मामले सुनने में आसानी होगी और जिन केसेस की पहले डेट्स नहीं आती थी अब आसानी से उन केसेस में भी डेट मिलेगी। कम से कम जुडिशियल ऑफिसर अपना पूरा दिन जो है उन्हीं मामलों को सुनने में लगाएंगे जिन मामलों को का सुनना ज़रूरी है। ये जो काम था रेवेन्यू का काम, मैंने वकीलों से ही सुना है, तमाम उन्होंने ही मुझे बताया कि ये रेवेन्यू का काम असल में एक एक्सटेंशन थी, यानी एक्स्ट्रा काम था जो जुडिशियल ऑफिसर्स को दिया गया था। जुडिशियल ऑफिसर इसलिए इस काम को कर रहे थे क्योंकि जैसे आप जानते ही हैं कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट के बहुत सारे मुलाजमीन को कुछ विजिलेंस के नेट में हैं, कुछ क्राइम ब्रांच के नेट में हैं, कुछ को विजिलेंस ने गिरफ्तार किया, कुछ को क्राइम ब्रांच ने गिरफ्तार किया। तो उसके चलते जो रेवेन्यू में रेवेन्यू डिपार्टमेंट में धांधलियाँ हुई हैं, रेवेन्यू डिपार्टमेंट में जिस तरह के बड़े बड़े ब्लंडर्स रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने करे हैं, कहीं पर फॉरेस्ट की ज़मीन रेवेन्यू की बताई है, कहीं रेवेन्यू की ज़मीन को फॉरेस्ट के हवाले कर दिया है, कहीं पर स्टेट लैंड को जो है वो रेवेन्यू का लैंड बता दिया है। तो कहने का मतलब यह है कि शकूक व शुबहात थे रेवेन्यू डिपार्टमेंट के ऊपर। तो उन शकूक व शुबहात के चलते आ, ये मामला जुडिशल ऑफिसर्स के पास था, तभी वकीलों ने भी रजिस्ट किया था। Jammu Kashmir high court bar association ने भी इसको रजिस्ट किया था, लेकिन बाद में सरकार ने मिडवे निकाला। उन्होंने ये कहा कि ठीक है जी, हम हाई कोर्ट के बिल्कुल साथ में एक बिल्डिंग ले लेंगे। डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी की बिल्डिंग उस वो, वो ले ली गई है। उसी बिल्डिंग में तमाम जो रजिस्ट्री करने वाले ऑफिसर्स हैं वो बैठेंगे ताकि वकीलों को हाई कोर्ट परिसर से और डिस्ट्रिक्ट और सबॉर्डिनेट कोर्ट्स के परिसर से ज़्यादा दूर न जाना पड़े। अभी जितने भी वकील हैं उन्हें एसडीएम नॉर्थ, एसडीएम साउथ और उसके अलावा डिप्टी कमिश्नर का दफ्तर, तीन अलग अलग दफ्तरों में जाना पड़ता है। एसडीएम साउथ जो हैं वो त्रिकुटा नगर वाली साइड बैठते हैं, एसडीएम नॉर्थ आपके जो हैं वो जानीपुर में बैठते हैं और आपके जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का ऑफिस है वहाँ पर भी जिनको रेवेन्यू की जिस जिन रेवेन्यू डिपार्टमेंट के ऑफिसरान को ताकतें दी गई हैं कि वो रजिस्ट्री कर सकते हैं, वो डिप्टी कमिश्नर के दफ्तरों में बैठते हैं। अब डिप्टी कमिश्नर के दफ्तर में बाकी काम भी होते हैं। कई बार लोग जब डिप्टी कमिश्नर के दफ्तर को अप्रोच करते हैं तो दरवाज़ा बंद होता है। हाँ जी, क्यों नहीं? क्योंकि डीसी साहब ने मना कर दिया, कोई अंदर नहीं आएगा। तो अब जो डीसी साहब ने मना कर दिया है कोई अंदर नहीं आएगा, तो वो बेचारा रजिस्ट्री वाला भी अंदर नहीं जा पाता। तो ये कुछ दिक्कतें, परेशानियां लोगों को आती हैं। डेडिकेटेड रजिस्ट्री का टाइम, डेडिकेटेड रजिस्ट्री के लिए ऑफिसर्स, ये काम अभी भी हो रहा है और उसको होने में अभी समय लगेगा। उसके अलावा 20 अगस्त 2018 को कमर्शियल कोर्ट एक्ट को अमेंड किया गया और उसमें प्री इंस्टीट्यूशन यानी के, केस को इंस्टीट्यूट करने से पहले मीडिएशन और सेटलमेंट की कोशिश की जाए कमर्शियल डिस्प्यूट्स की, उसको मैंडेटरी बना दिया गया कि हम केस को इंस्टीट्यूट करेंगे, आप कोर्ट के पास आकर अपनी परेशानी कोर्ट के सामने तब रखेंगे जब कोर्ट के पास आने से पहले, इंस्टीट्यूट केस को करने से पहले मीडिएशन और सेटलमेंट का जो की जो कोशिश है वो तमाम कोशिशें जब नाकाम होंगी फिर जाके कोर्ट आपके मामले को सुनेगी। उसके बाद उसके अलावा आर्बिट्रेशन और कंसिलिएशन एक्ट को भी 2015 में अमेंड किया गया था। जैसे मैंने आपको बताया कि कमर्शियल courts एक्ट को अगस्त दो बीस दो हज़ार अठारह को अमेंड किया गया और आर्बिट्रेशन और कंसिलिएशन एक्ट को 2015 में अमेंड किया गया। उसमें यह कर दिया गया कि टाइम टाइमलाइन दे दी गई कि आपका जो मामला है, आपका जो डिस्प्यूट है, इसकी रेजोल्यूशन के लिए इतना टाइम, इस डिस्प्यूट की रेजोल्यूशन के लिए इतना टाइम। तो इसी टाइमलाइन को लेकर शायद सिविल, क्रिमिनल और रिट पिटीशन, पीआईएल्स में भी टाइमलाइन का रास्ता जुडिशियल ऑफिसर्स भी ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस भी देख रहे हैं कि कोई ऐसा तरीका निकाला जाए जिस तरीके में इन तमाम केसेस को भी टाइम बाउंड बनाया जाए। उसके अलावा छठा और इम्पोर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट जो जो डेवलपमेंट पिछले छः साल की वो है फास्ट ट्रैक courts की। फास्ट ट्रैक courts में इस वक्त 1023 फास्ट ट्रैक स्पेशल courts जो हैं उनको सेटअप किया जा रहा है ताकि रेप और prevention of prevention of child act के तहत या पॉस्को एक्ट के तहत जितने भी मामले दर्ज किए जाएं उन मामलों को उन मामलों के निपटारे में जल्दी करी जाए, उस जल्दी के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट्स में स्टैब्लिश की जा रही हैं। 1023 नए कोर्ट्स बनाए जा रहे हैं और 828 कोर्ट्स ऑलरेडी फंक्शनल हैं। यानी law and parliamentary affairs ministry पूरी कोशिश कोशिश कर रही है, union law and parliamentary affairs ministry की जो जजेस हैं उनके लिए काम को आसान कर दिया जाए और जो भी इंफ्रास्ट्रक्चरल नीड्स उनकी हैं उन तमाम नीड्स को, उन तमाम ज़रूरतों को पूरा किया जाए। दूसरी तरफ एवेन्यूज़ निकाले जाएं जिन एवेन्यूज़ से कम से कम जो काम कोर्ट में जाकर कोर्ट का बोझ बढ़ाने का, जो केसेस कोर्ट में जाकर कोर्ट का बोझ बढ़ाएं, उन केसेस को कम से कम फास्ट ट्रैक कोर्ट्स में या आर्बिट्रेशन के ज़रिए या मीडिएशन के ज़रिए या किसी और तरीके से अगर किसी आ, अगर किसी फोरम को क्रिएट करके ये सब किया जा सकता है तो वो किया जाए। कैट हो या बाकी ट्रिब्यूनल्स हो, वो इसी दिशा में एक कदम है। मगर आखिर में जाते जाते ये कि कैट हो या कोई भी ट्रिब्यूनल बनाया जाए, कुछ भी किया जाए, जब तक एक आदमी के हक में फैसला नहीं होता तब तक वो कोर्ट का दामन नहीं छोड़ता। आम ये चीज़ देखी गई है कि आपकी का सर्विस मैटर हो या आपका कोई दूसरे रेवेन्यू का मामला हो, कोई क्रिमिनल हो, कोई रिट पिटीशन हो, कोई पीआईएल हो, जब तक आपकी मर्जी का या आप जो चाहते हैं जब तक वो आपको ना मिले तब तक आप निचली कोर्ट से लेकर ऊपर वाली कोर्ट तक जाना नहीं छोड़ते। आप मुलाजमीन को भी देख लें कि मुलाजमीन भी शुरू बिल्कुल निचली कोर्ट से होते हैं और उसके बाद मामला सुप्रीम कोर्ट तक चला जाता है। बड़े सारे केसेस हैं जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग हैं। तो कहने का मतलब ये है, चूंकि हमारे पास एक प्रावधान है जिस प्रावधान में ये है कि आपके मसले का निपटारे के लिए अगर आपको निचली कोर्ट से कोई राहत नहीं मिलती तो आप उससे बड़ी कोर्ट में चले जाएं, अगर वहां से नहीं मिलती तो उससे बड़ी कोर्ट में चले जाएं, अगर वहां से नहीं मिलते तो सुप्रीम कोर्ट में चले जाएं। और अगर आपको लगता है कि सुप्रीम कोर्ट का भी कोई फैसला ऐसा आपको लगता है कि जनाब इस फैसले से हम खुश नहीं हैं, तो अब तो लोग इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में भी जा रहे हैं, ऐसा भी हो रहा है। हालांकि आप पिछले दिनों आपने ये भी देखा होगा निर्भया मामले में आपने देखा होगा कि सुप्रीम बाज़ाब्ता कोर्ट का फैसला आया कि उनको फांसी दे दी जाए, लेकिन उसके बाद वो पेज पे पेज डलते गए, प्रेसिडेंट के पास चली गई क्लेमेंसी के लिए पिटीशन, और यहाँ और उसके बाद वो मामला जो है लंबा होता जाए होता गया। लेकिन अब ये है कि ये तो थी तमाम तफसीलात, और बिल्कुल आखिर में ये कि कैट का जो, जैसे हमने आपको पहले भी बताया था, कैट में की दो बिल्डिंग्स आइडेंटिफाई की गई हैं, लेकिन सब्सिक्वेंटली अभी तक कोई ऑर्डर इशू नहीं हुआ है। उम्मीद और तवक्का ये कि आने वाले दिनों में वो ऑर्डर्स भी इशू होंगे। कैट के परमानेंट बेंचेस जम्मू और कश्मीर में, जम्मू और कश्मीर में दो बेंचेस कम से कम फंक्शनल हो जाएंगे, ताकि मुलाजमीन के मामले जो हैं उनकी सुनवाई फ़ौरन हो। वैसे ही मुलाजमीन आजकल जिस परेशानी के दौर से गुजर रहे हैं, मुलाजमीन हों, दुकानदार हों, सभी लोग कोविड नाइन्टीन की वजह से परेशान हैं, मगर इस परेशानी को दुगना उस दिन ये परेशानी उस दिन दुगनी हुई जब उनतीस अप्रैल को सर्विस मैटर्स कैट में चले गए थे। बड़ा कंफ्यूजन था, लेकिन बाद में MOS in PMO doctor Jitendra Singh ने क्लियर किया कि दो बेंचेस होंगे। हालांकि अभी क्लैरिटी नहीं है कि क्या वो सर्किट बेंचेस होंगे या परमानेंट बेंचेस होंगे। चलिए, जो भी बेंचेस होंगे, मगर ये तय है कि दो बेंचेस जम्मू और कश्मीर में जल्द फंक्शनल होंगे। तो दीजिए इजाज़त, आदाब।